तो फाइनली इस साल जो बॉलीवुड से सबसे बड़ी मूवी आने वाली है Singham again यानी सिंघम पार्ट थ्री, तो उसका ट्रेलर आ चुका है। आपको पता ही है कि इस साल जो सबसे बड़ी बिग बजट मूवी बॉलीवुड से आ रही है वो यही है। इससे पहले हालांकि akshay kumar की बड़े मियाँ छोटे मियाँ आई थी जो बहुत बड़ी डिज़ास्टर हुई थी, एंड अभी रिसेंटली स्त्री एक छोटे बजट की मूवी इतना अच्छा कलेक्शन करी है, इतना तगड़ा कलेक्शन उसने कर लिया, करीबन आठ सौ करोड़ से भी ऊपर उसने वर्ल्ड वाइड कमा लिया। तो देखना होगा कि क्या फिर से धमाका कर पाएगी बॉलीवुड, क्योंकि इस बार तो पूरे पैकेज के साथ आ रहे हैं, इतनी बड़ी स्टार कास्ट के साथ आ रहे हैं, एक फ्रेंचाइज़ की, एक बड़ी फ्रेंचाइज़ की मैं कहूँगा मूवी आ रही है, एंड टॉप डायरेक्टर जो एक्शन के हैं रोहित शेट्टी, उनकी मूवी है। तो बहुत उम्मीदें रहेंगी इस मूवी से। तो फाइनली इसका ट्रेलर आ चुका है, तो मैंने ट्रेलर नहीं देखा, तो आपके साथ मैं देखने वाला हूँ ट्रेलर। हालांकि मुझे मैंने ऑलरेडी इस पर कई सारी वीडियोस बना रखी हैं इसकी कास्टिंग को लेके, एंड इसकी जो कुछ लीक्स हुई थी चीज़ें, फ़ोटोज़ वगैरह, उन पर भी मैंने ऑलरेडी कई सारी वीडियोस बना रखी है, तो मुझे आइडिया तो है कि स्टार कास्ट कौन सी होने वाली है। लेकिन let's see कि स्टोरी इस बार क्या रहेगी एंड क्या इस बार कुछ नया देखने को मिलेगा। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते, पहले देखेंगे ट्रेलर, then उसके बाद डिटेल में बात करेंगे। लेकिन उससे पहले चैनल तो सब्सक्राइब कर लो यार।
साला हिंदुस्तान में जब तक सिनेमा है लोग चूतिया बनते रहेंगे।
तो स्टार्ट करता हूँ मैं ट्रेलर।
शो कैसा था तुम्हारा?
It was great. कल हमारी रामलीला में राम जी चौदह साल के वनवास के लिए निकलेंगे।
आपको सीरियसली ऐसा लगता है कि राम जी सीता माँ को लेने ऑल the way Lanka गए थे, थ्री थाउजेंड किलोमीटर दूर?
Of course, it's a fact. तुम्हारी जनरेशन को तो ट्रू लव का कॉन्सेप्ट ही नहीं समझ आता।
तो अगर कभी आपको किसी रावण टाइप कैरेक्टर ने किडनैप कर लिया तो डैड आप जाओगे मॉम को बचाने?
गूगल पे बाजीराव सिंघम टाइप कर ले, पता चल जाएगा तेरा बाप चीज क्या है। जिससे नफरत करता है और जिससे प्यार करता है उसके लिए कहीं भी जा सकता है। भारत की यह प्रथा रही है, सीता मां का हरण हुआ तो लंका जली है। इतिहास खुद को दोहराने वाला है, एक वचन के लिए वो लंका जलाने वाला है।
उसे कोई सड़क छाप गुंडा मत समझ सिंघम, वो आग का तूफान है।
उस एरिया का इंचार्ज कौन है?
शक्ति शेट्टी।
तेरे इस दुनिया में आने की वजह एक औरत थी। ज्यादा हीरोगिरी दिखाएगा ना तो तेरे इस दुनिया से जाने की वजह भी एक औरत ही होगी।
वर्दी पहनने वाला हर ऑफिसर को लगता है कि वो सिंघम है।
वो तो हमारे गुरुजी हैं। मैं सिंघम नहीं, मैं लेडी सिंघम है रे।
बहुत मानता है ये सिंघम सर को अवनी। हमेशा से उनके साथ उनका लक्ष्मण बनकर काम करना चाहता था।
पड़ोसी मुल्क में कोवर्ट ऑपरेशन की बात कर रहे हो तुम सिंघम।
उनके कहने पर पहले भी दो बार घुस चुके हैं सर। बजरंग बली का नाम लेकर तीसरी बार भी घुस जाते हैं।
तेरी रामायण का रावण हूं मैं।
अगर अवनी के लिए नहीं आया ना मैं, तो सिंघम असली मराठा नहीं।
दया, दरवाजा तोड़।
ये श्रीलंका का इकलौता मंदिर है जहाँ सीता माँ पूजी जाती हैं। जहाँ जहाँ हनुमान जी ने कदम रखे वहाँ उनके पैरों के निशान बनते गए और कहा जाता है कि ये उनमें से ही एक है।
ये कलयुग है अवनी, कलयुग। इस बार रावण जीतेगा।
सच्चाई की जीत युग की मोहताज नहीं होती।
आखी पब्लिक को मालूम है कौन कौन आने वाला है, तेरे को नहीं मालूम?
तेरे सामने जो खड़ा है वो महात्मा गांधी का आदर जरूर करता है, लेकिन पूछता छत्रपति शिवाजी महाराज को है।
जय महाराष्ट्र। जब भी देखो हेलीकॉप्टर से लटक के आते हैं, ऐसे मैं बोलता है टिकट काटो, बैठ के आराम से आओ, इज्जत से आओ, लेकिन नहीं, लटक के ही आने का है।
ए, मन तो करता तेरे को यही ठोक दूं।
भाई पाँच मिनट का ट्रेलर, हाँ यार। तो मूवी तो फाइनल हो चुकी है, एक नवंबर को आने वाली है। तो इस बार दिवाली हालांकि कहीं जगह थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को होगी, कहीं एक नवंबर को होगी, तो but mostly thirty first October को ही होगी। तो पोस्ट दिवाली, दिवाली के अगले दिन मूवी रिलीज़ होगी। तो ओपनिंग तो भाई खतरनाक ही लेने वाली है, क्योंकि दिवाली से पहले रिलीज़ होती तो शायद थोड़ी कमज़ोर पड़ती ओपनिंग, लेकिन दिवाली के बाद का जो पीरियड होता है भाई अलग ही लेवल। तो भाई ट्रेलर तो पूरी फैन सर्विस है भाई। जो जो रोहित शेट्टी को लगता था कि भाई ये ये ऑडियंस को चाहिए होगा, ये उसके फ़ैन को चाहिए होगा, वो सारा मिक्स करा गया तरीके से। ले भाई Ajay Devgn के फ़ैन, ले भाई टाइगर श्रॉफ के फ़ैन, ले भाई akshay kumar के फ़ैन, ले भाई RanveerSingh के फ़ैन, ले भाई लॉर्ड अर्जुन कपूर के फ़ैन। तो भाई भर भर के, चाहे वो एक्ट्रेस हो, deepika padukone के फ़ैन लो, करीना कपूर लो, तो सारे एक्टर्स डाले हैं, लेकिन सारे एक्टर्स को तरीके से एक एंट्रीज दी हैं, तरीके से डायलॉग दिए गए हैं। तो भाई एक पूरी फ़ैन सर्विस है भाई कि माहौल बनाने की पूरी तैयारी यहाँ पे इन्होंने करी है। एंड जो एक स्टोरी तो मैं क्या कहूँ यार, स्टोरी तो अगर कुछ हो, कुछ ऐसी हो जो इसमें ना दिखाई हो, क्योंकि सारी स्टोरी इन्होंने ट्रेलर पाँच मिनट के पाँच मिनट का ट्रेलर कहाँ होता है यार, पाँच मिनट के ट्रेलर में पूरी स्टोरी, पूरी फिल्म ही दिख गई यार। क्या ओपनिंग होने वाली फिल्म की, क्या एंट्रीज होंगी सारे एक्टर्स की। तो उम्मीद मेरी रहेगी कि भाई इससे अलग हो मूवी में कुछ तो हो, ट्विस्ट वगैरह कुछ तो हो, क्योंकि पूरी प्रेडिक्टेबल लगेगी वरना तो। जो मूवी में जो स्टोरी में जो जोड़ने की कोशिश करी वो करी है रामायण की। तो रामायण से लिंक करके स्टोरी बनाई गई है कि, कि कैसे सीता माता को रावण ले जाता है, तो यहाँ पे रावण अर्जुन कपूर हैं एंड सीता माता एक तरह से करीना कपूर दिखाई गई हैं, एंड then Shri Ram हमारे Ajay Devgn दिखाए गए हैं, ऐसे ही लक्ष्मण जी हमारे टाइगर श्रॉफ दिखाए गए हैं। तो ऐसे सबको करेक्टर से जोड़ने की कोशिश करिए, सबको एक रोल से जोड़ने की कोशिश करी है सारे एक्टर्स को एंड एक्ट्रेसेस को। एंड एक्टर्स तो भरमार है भाई, सारे आपने देख लिए, akshay kumar, Ajay Devgn तो है ही मेन में, then Ranveer Singh, Arjun Kapoor, Tiger Shroff, deepika padukone, Kareena Kapoor, Shweta Tiwari भी हैं, then Dayanand, दया दया वहाँ दरवाज़ा तोड़ दो, उनका डायलॉग भी रखा है, वो भी हैं, एंड रवि किशन। तो भाई एक्टर्स भर भर के ले लिए कि मान लो ओपनिंग में तो कोई कमी छूटे ही ना, बाकी उसके बाद तो डिपेंड करेगा कि लोगों को कितने पसंद आती है। तो स्टोरी वाइज तो कुछ डिस्कस करने को आई नहीं, जैसे कि मैंने बताया, और इसके अलावा कोई गाना वाना या सच दिखाया ही नहीं है, सारा एक्शन और स्टोरी पे ही फोकस किया है ट्रेलर में। बात करूँ सारे एक्टर्स की एक्टिंग तो यार देखो, जो सिंघम, जो फर्स्ट सिंघम थी उसमें एक रॉ फीलिंग थी, एक नेचुरल वाली थी चीज़ उसमें, बट उसके बाद जो ग्राफ बढ़ता जा रहा है सिंघम की बाकी मूवीज़ का, एक ड्रामा टाइप की लगती है। उसमें भी तो देखो एकदम बिल्कुल ड्रामा ही लग रहा है कि हाँ भाई, ऐसा लग रहा है कि हाँ एक्टिंग कर रहे हैं सारे, अच्छे डायलॉग दिए हैं, सब कुछ दिया, बट एक फिल्मी टाइप में दिख रहा है। जबकि सिंघम पहले जो थी उसमें ऑडियंस का जो कनेक्ट रहता है वो लगता है कि हाँ एक असली करेक्टर को हम देख रहे हैं, बट यहाँ पे एकदम से पूरा फिल्मी धीरे धीरे फ्रेंचाइज बनती जा रही है सिंघम वाली, तो वो चीज़ें खटक रही हैं यार काफ़ी। तो मेरा तो मिक्स्ड रिएक्शन है ट्रेलर पे, मतलब सारे एक्टर्स वगैरह डायरेक्टर ने सब अपने अपना काम बढ़िया करा है। रोहित शेट्टी से जो उम्मीद होती है गाड़ी उड़ाने की और एक्शंस की, वो सब अच्छे से उन्होंने किया है। एंड बाकी एक्टर्स ने अपना काम डायलॉग वगैरह सब तरीके से किए हैं। बट एक दो एक्टर्स का मुझे थोड़ा लगा कि एक्सप्रेशन वगैरह थोड़े और थोड़ा क्रिंज टाइप की फीलिंग मेरे को लगी, जैसे deepika padukone का जो करेक्टर है वो थोड़ा मुझे मतलब कनेक्ट नहीं हो पाया थोड़ा ज़्यादा। एंड टाइगर श्रॉफ के भी अगर आप देखें तो एक्सप्रेशन है ही नहीं सारे सीन्स में। बट let's see कि उम्मीद रहेगी कि भाई मूवी में और अच्छा कुछ देखने को मिले, क्योंकि रोहित शेट्टी की भी एक कमबैक मूवी होने वाली है। इससे पहले सर्कस आई थी तो वो डिज़ास्टर रही थी मूवी RanveerSingh के साथ ही। हालांकि सिंघम की सारी मूवीज़ हिट रही हैं, सुपर हिट रही हैं, ब्लॉकबस्टर रही हैं, चाहे वो पहली सिंघम हो, चाहे वो सिंघम रिटर्न्स हो या फिर सूर्यवंशी हो या सिम्बा हो। एंड इवन ये तो आपको पता ही है, मैंने बता भी रखा है कि रोहित शेट्टी ने जो कॉप यूनिवर्स बनाया है इसकी कोई प्लानिंग नहीं थी एज सच। तो इसलिए आप देखोगे करेक्टर्स, कोई कैरेक्टर किस मूवी में है, कोई मर गया तो वो दोबारा सिंघम में आ गया, आ, सिंघम रिटर्न्स में आ गया, कोई सूर्यवंशी में आ गया, कोई कैरेक्टर किसी में विलन था तो किसी में हीरो बन के आ गया, किसी में कुछ था, किसी में क्या था। आप जैसे आ, अभी एक ट्विस्ट मैं आपको बताता हूँ कि ये तो आपने एक्टर्स सारे देख लिए, लेकिन एक और कॉप यूनिवर्स में जुड़ने वाला एक कॉप, एक पॉपुलर कॉप मैं कहूँगा, तो वो तो ट्रेलर में नहीं दिखाया, लेकिन मूवी में आ, पूरी उम्मीद है कि उसकी भी एंट्री दिखाई जाएगी कॉप यूनिवर्स में। तो उनकी स्टार्टिंग मूवी होगी इस कॉप यूनिवर्स में, then उसके बाद उनकी भी अलग मूवीज़ बनेंगी। तो मैं बात कर रहा हूँ दबंग चुलबुल पांडे, यस salman khan का भी इसमें एक कैमियो होने वाला है, तो वो मूवी में वो देखने को मिलेगा। तो उनकी भी एंट्री होने वाली है कॉप यूनिवर्स में। तो उनकी जो मूवी थी दबंग, उसमें आइटम सॉन्ग किया था करीना कपूर ने मन फेविकॉल से। Then इसमें वो सिंघम की वाइफ हैं। Then Singham की जो फर्स्ट मूवी में वाइफ थी या गर्लफ्रेंड कह लो, वो चेंज होके करीना कपूर हो गई थी सिंघम टू में। तो ऐसा सच कुछ प्लानिंग नहीं चल रही है बिल्कुल भी, बस ये है कि ऊपर ऊपर से देखो, एंजॉय करो बस। तो उस हिसाब से Rohit Shetty I think clear भी है काफ़ी, तो वो इन चीज़ों पे इतना फोकस करते भी नहीं, वो सिर्फ entertainment पे मोस्टली फोकस करते हैं। बट वही है कि यार अब इतने लेवल पे आप मूवी बना रहे हो तो लोगों की एक्सपेक्टेशन उन टर्म्स में भी रहेगी कि स्टोरी के टर्म्स में और बाकी चीज़ों के बारे में भी लोगों की रहेगी। तो बात करूँ वी एफ एक्स वगैरह की, तो वी एफ एक्स वगैरह ठीक ठाक लग रहा है, रेड चिलीज से हैं तो कुछ ख़ास नहीं कहूँगा, बट नॉर्मल काम लग रहा है यहाँ पे। एंड म्यूज़िक के बारे में भी कुछ कह नहीं सकते, कुछ भी गाना सॉन्ग कुछ दिखाया नहीं गया है। बट हाँ, जो RanveerSingh के ऊपर एक हनुमान जी का जो गाना चलाया गया, म्यूज़िक दिया गया, वो अच्छा लगा मेरे को। तो Let's see कि बाकी गाने वगैरह, प्रोमोज वगैरह, तो प्रोमो तो अब क्या ही आएगा क्योंकि पाँच मिनट का ट्रेलर उन्होंने ऑलरेडी रिलीज़ कर दिया है। इससे पहले एक टीज़र भी छोटा सा दिखाया था, बहुत छोटा सा। तो अब सिर्फ गाने बचे हैं एंड जो interviews वगैरह होंगे उसमें सुनने को मिलेगा कि क्या कुछ खास और मूवी में होगा। तो ये तो मेरा रिएक्शन है, लेकिन आपका रिएक्शन कुछ और हो या सेम भी हो तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। एंड आप बताइए कि आपको सबसे बेस्ट एंट्री ट्रेलर में किस एक्टर की लगी, तो आप बताइए कमेंट सेक्शन में। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।